What's up guys, I hope you are doing well. I am Veer, welcome to StudY LoveR family. तो कैसे हो दोस्तों, मैं आशा करता हूँ शानदार तरीके से आप लोग अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे हो, अपनी सेहत, फैमिली और पढ़ाई का ध्यान काफी अच्छे से रख रहे हो। आज का लेक्चर जो स्टार्ट करेंगे कार्टून के साथ में स्टार्ट करेंगे और ये कार्टून आज ही के न्यूज़पेपर का है। यहाँ पर काफी इंटरेस्टिंग चीज दिखाने की कोशिश की गई है। यहाँ पर आप लोग देखते हैं बहुत सारे लोग खड़े हुए हैं, यहाँ पर एक लंबी लाइन भी लगी हुई है। एक साइड में तो खाना मिल रहा है कि जिसको खाना चाहिए वो आकर खाना ले लो, और दूसरी साइड में यहाँ पर क्या मिल रहा है, यहाँ पर शराब मिल रही है, वाइन मिल रही है यहाँ पर। तो ये यहाँ पर पास में है, जबकि यहाँ पर आप लोग जाएंगे तो बहुत दूर जाना पड़ेगा। तो लोग यहाँ इतनी लंबी लंबी लाइन लगाकर यहाँ जाने के लिए तैयार हैं, पर लेकिन यहाँ पर आने के लिए तैयार नहीं है। तो यहाँ से पता चलता है किसी चीज़ के लिए डेडिकेशन, भले ही वो दूर क्यों ना हो, पर लेकिन वो चाहिए तो चाहिए। तो कहने का मतलब ये है कि अगर इंसान के अंदर डेडिकेशन हो तो इंसान कुछ भी अचीव कर सकता है, <laughs> वो आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिल रहा है। यानी कि भूखा मर जाएंगे पर लेकिन दारू जरूर चाहिए, शराब जरूर चाहिए। तो इस तरीके से फ्री फूड मिल रहा है। और जबकि आप लोगों को पता है, मैंने कल ही डिस्कस किया था आप लोगों से news एनालिस्ट वाली वीडियो में कि दिल्ली गवर्नमेंट के द्वारा 70% एक्स्ट्रा पैसे लिए जा रहे हैं शराब के ऊपर, क्योंकि उनको पता है लोग जो पीते हैं वो पिएंगे ही पिएंगे, तो क्यों ना उनसे अच्छा खासा पैसा निकाला जाए। अगर 100 रुपए की शराब दी जा रही है तो उसको 170 रुपए कर दिया है, और कोविड नाइनटीन टैक्स ये बोला जा रहा है, इसको एक्स्ट्रा कोविड नाइनटीन का चार्ज लिया जा रहा है यहाँ पर। तो ये कंडीशन है, पर फिर भी इसके आगे दुनिया भर की भीड़ है, बहुत सारे मीम्स बन रहे हैं इनके ऊपर। तो ये कंडीशन आप लोगों को सोसाइटी की देखने को मिल रही है। तो कैसी लग रही है ये सिचुएशन, <laughs> आप लोग इसके बारे में कुछ कमेंट करना चाहेंगे। मुझे बड़ा इंटरेस्टिंग लगा, मैंने कहा ये देखो खाना नहीं चाहिए पर ये चाहिए, तो इसको कहते हैं डेडिकेशन। तो इसीलिए अपने एग्जाम के लिए आप लोग इतना डेडिकेशन रखो जितना यहाँ पर शराब पीने वाले शराब के लिए रख रहे हैं। तो एग्जाम झट एग्जाम आप लोग ये बोलिए कि बड़ी ही जल्दी आप लोगों का पास हो जाएगा, ठीक है। चलिए कोई नहीं, आगे बढ़ते हैं। आज का जो आप लोग का मैप बेस्ड क्वेश्चन है, यहाँ पर टोरेंस लेक जाकर मैप में निहारेगा कहां पर लोकेटेड है ये झील। इसके बाद में फिर हम लोग डिस्कस करेंगे इसके बारे में डिटेल में। आज हम लोग डिस्कस करेंगे जो हम लोगों ने लास्ट वीडियो में बात की थी लेक की, उसके बारे में क्वेश्चन डिस्कस करूंगा वीडियो के एंड में। बाकी काफी कुछ शानदार डिस्कस करने के लिए आज के the Hindu न्यूज़पेपर में। पर लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक बार नजर डाल लेते हैं कि क्या क्या कोविड नाइन्टीन के केस चल रहे हैं इसके ऊपर। ऑल ओवर वर्ल्ड में 3.7 मिलियन के करीब केस आप लोगों को देखने को मिल रहे हैं, यानी कि 37 लाख केस यहां पर हो चुके हैं, जिसमें से 12 लाख जो करीब जो लोग हैं वो रिकवर कर चुके हैं। तो ये एक अच्छी बात है। ये जो लोग हैं यहां पर 2,57,000, ये लोग अब तक यहां पर इसकी चपेट में आ चुके हैं, यानी कि ये अब हमारे बीच में नहीं रहे हैं। USA सबसे ऊपर यहां पर चल रहे हैं, लगभग इतने ही तो लोग रिकवर हुए हैं और इतने ही लोग यहां पर USA के अंदर कोविड नाइनटीन की चपेट में आए हैं। अगर बात करें यहां पर तो यहां पर 72,000 से भी ऊपर लोगों की जान जा चुकी है USA के अंदर में, तो ये काफी बड़ी दुर्घटना आप लोग बोल सकते हैं। बाकी Spain, Italy, UK, France, Germany, Russia, तुर्की, ब्राजील, ईरान, ये सारे चाइना से ऊपर हैं यहाँ पर, जिसके द्वारा यहाँ पर ये वायरस फैलाया गया था। यानी कि डोनाल्ड ट्रंप साहब के हिसाब से माने तो ये चाइनीज वायरस है। <laughs> जब भी डोनाल्ड ट्रंप साहब बोलते हैं चाइनीज वायरस तो चाइना वाले चिढ़ जाते हैं। वांग वायरस, चाइनीज वायरस, और डोनाल्ड ट्रंप साहब ऐसे टर्म बड़ी फ्रीक्वेंटली यूज करते हैं। आगे बात करें कनाडा, पेरू और इसी के साथ में बेल्जियम, इंडिया। इंडिया यहाँ पर अभी नीदरलैंड से पीछे था, पर हम लोग नीदरलैंड से आगे आ चुके हैं। आप लोग देखते हैं कि लगभग पचास हजार के करीब करीब केस जो हमारी कंट्री में देखने को मिल रहे हैं, forty nine thousand four hundred के करीब केस हैं और जो जान जाने वाले लोगों की संख्या यहाँ पर यह एक हजार छह सौ तिरानवे। तो ये नंबर ऑफ केस हैं हमारी कंट्री में। सबसे ज्यादा महाराष्ट्र में आप लोगों को देखने को मिलेंगे पंद्रह हजार पांच सौ पच्चीस केस और छह सौ सत्रह लोगों की जान जा चुकी है। बाकी गुजरात, दिल्ली, ये सारे अलग अलग एरिया में केस देखने को मिल रहे हैं। ठीक है, आइए अब नंबर ऑफ ये नंबर ऑफ केस है, रटने नहीं है, कोई इनको पूछने वाला नहीं है, बस ये इसलिए ताकि आप लोग अवेयर रख सकें अपने आप को और कोई प्रॉब्लम देखने को नहीं मिले, आप लोग थोड़ा सा अपने आप को सतर्क रखिए। ठीक है, आइए अब नजर डालते हैं आज के आर्टिकल्स के ऊपर। काफी इंपॉर्टेंट इंटरेस्टिंग आर्टिकल है, एक एक कर कर यहाँ पर नजर डालेंगे जो इंपॉर्टेंट है। बाकी यहाँ पर कोई सारे आर्टिकल मैक्सिमम जैसे कि कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड है तो उनका एक ओवरव्यू वीडियो के एंड में मैं आप लोगों को दूंगा, पर लेकिन जो इंपॉर्टेंट आर्टिकल है वो हम लोग यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। एक तो जुडिशरी के बारे में काफी इंटरेस्टिंग आर्टिकल, उसको हम लोग डिटेल में देखेंगे। जम्मू एंड कश्मीर में जो सिचुएशन देखने को मिली उसके बारे में यहाँ पर बात की जा रही है। केरला में सिचुएशन है, हालांकि ये केरला के बारे में बता रहा है तो ये इंपॉर्टेंट नहीं है केरला में कैसे प्रॉब्लम चल रही है, कैसे वहां से रिकवर किया जाएगा। तो पूरी कंट्री में प्रॉब्लम चल रही है, पूरी कंट्री में देखेंगे कैसे रिकवर किया जाएगा। ये है यहाँ पर डेटा पॉइंट और ये है आज का कार्टून जो मैंने अभी आप लोगों को यहाँ पर दिखाया है। यहाँ पर भी वही बात बोली गई कि ग्रेजुअली कैसे यहाँ से बाहर निकल सकते हैं, यानी कि कैसे यहाँ पर एक प्रोसीजर के थ्रू बाहर निकलेंगे, ऐसे रैंडम तरीके से हम लोग बाहर नहीं निकल पाएंगे। तो यही बात यहाँ पर समझाने की कोशिश की गई है। पर जो आर्टिकल है वो काफी इंटरेस्टिंग है। उससे पहले आप लोगों के सामने एक क्वेश्चन है। आप लोगों के सामने क्वेश्चन ये है, आप लोगों ने कई बार सुना भी होगा कि कानून अंधा है। तो कानून अंधा है, आप लोग इससे क्या समझते हैं, यानी कि क्या रीजन है यहां पर यह बोला जाता है कानून अंधा है और क्यों यहां पर यह पट्टी बंधी हुई है कानून की आंखों पर। तो ये आप लोगों के लिए क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए। जो भी आप लोगों के माइंड में चल रही हैं चीजें, जो भी तर्क आप लोग देना चाहते हैं वो तर्क आप लोग लिखें यहां पर, फिर मैं आप लोगों को इसके बारे में बताता हूं ये आर्टिकल कंप्लीट करने के बाद में। ठीक है, सबसे पहले यहां पर बात करते हैं नंबर ऑफ केस के बारे में। हमारी कंट्री में आज की डेट में अगर आप लोग केस के बारे में बात करें तो 59,867 केस, ये जो डेटा है ये नवंबर 2019 का है, यानी कि ज्यादा पुराना डेटा नहीं है। सुप्रीम कोर्ट में लगभग 60,000 के करीब केस जो है वो पेंडिंग पड़े हुए हैं। इसी के साथ में हाई कोर्ट में अगर आप लोग बात करेंगे जो केस है वो है यहां पर लगभग forty four, forty four point seven five lakh के करीब केस। अगर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट और सबॉर्डिनेट कोर्ट के बारे में आप लोग बात करेंगे तो टोटल मिलाकर जो पेंडिंग केस है वो शोकिंग है यहां पर, यानी कि 3.14 करोड़, यानी कि इतने करोड़ केस हैं आज के डेट में। और ये मैं नहीं बोल रहा हूं, ये यहां पर जो बात बताई गई है, ये बात बताई गई है हमारी कंट्री के जो लॉ मिनिस्टर हैं आज के डेट में रविशंकर प्रसाद साहब के द्वारा। तो ये इंपॉर्टेंट डेटा है जो कि आप लोग यूज भी कर सकते हैं आंसर राइटिंग में भी, और आप लोग वैसे भी अगर कहीं डिबेट और डिस्कशन कर रहे हैं तो इसके बारे में वहां पर बता सकते हैं। ठीक है, बाकी ये क्वेश्चन का आंसर आप लोग दीजिए, फिर मैं आप लोगों से इसके बारे में डिस्कस करता हूं।
सबसे पहले जो यहाँ पर देख लेते हैं बात क्या की जा रही है। बात ये की जा रही है कि ऑनलाइन जो जस्टिस है वो प्रोवाइड कराना चाहिए। यानी कि आज के डेट में आप लोग मान लीजिए अगर आप लोग किसी पर्टिकुलर एरिया में रहते हैं साउथ इंडिया में, ठीक है, और आप लोगों को जाना है सुप्रीम कोर्ट के अंदर में, तो आप लोगों को दिल्ली आना पड़ेगा सुप्रीम कोर्ट में। तो ये समझ सकते हैं कि इंसान वहां पर आएगा, रहेगा, टाइम कितना लगेगा, उसके केस की पता चला फिर से कोई डेट हो गई तो फिर वहां कहाँ जाएगा, फिर वापसी जाएगा। तो इसके चलते यहाँ पर जो जस्टिस है वो प्रॉपर जल्दी जल्दी नहीं मिल पाता है। कई बार ऐसे भी सजेशन दिए गए हैं जैसे हमारी कंट्री में सुप्रीम कोर्ट है उसकी अलग अलग ब्रांच बना दो, पर लेकिन वो भी अब तक पॉसिबल नहीं हो पाई है। अब यहां पर जब से कोविड नाइनटीन ने चपेट में लिया है ऑल ओवर वर्ल्ड को, तो एक अच्छा सजेशन निकल के आ रहा है कि जो जस्टिस है उसको आप लोग ऑनलाइन कर दो। अब दुनिया में चाहे किसी भी कोने में क्यों ना हो, वो किसी गली के नुक्कड़ के कहीं चौराहे पर बैठा हो, किसी झोपड़ी में हो, किसी महल में हो, तो हर जगह कहीं पर भी इंसान क्यों ना हो, ऑनलाइन इसको एक्सेस आराम से कर सकता है। पता चला यहां पर आसानी से उसको इतनी दूर आने की जरूरत नहीं है, आसानी से काम हो सकता है। तो इसी के बारे में बात की जा रही है कि जस्टिस ऑनलाइन ये ओनली कॉस्ट तो रिड्यूस करेगा ही करेगा कि not only reduce the cost, पर जो स्पीडी जस्टिस भी प्रोवाइड कराएगा, इनके केस जो है वो जल्दी जल्दी डिस्पोज हो जाएंगे। क्योंकि आप लोगों ने सुना होगा कई बार जज नहीं आता है, कई बार वकील नहीं आते हैं, कई बार गवाह नहीं आते हैं, तो इस तरीके से एक ही केस लंबे समय तक खिंचता रहता है, तो वो सारी प्रॉब्लम यहां पर खत्म हो जाएगी। यानी कि केस जो बहुत जल्दी जल्दी यहां पर सोल्व होने स्टार्ट हो जाएंगे। तो इसको आप लोग एक्सप्लेन करना है, इसके बारे में आप लोग को आंसर लिखना है। काफी अच्छे से आंसर लिख रहे हैं आप लोग, मतलब पढ़ देखिए सारे आंसर पढ़कर उनका रिप्लाई नहीं कर सकता, पर लेकिन कई सारे आंसर में से गो थ्रू होता हूं। जो स्टार्टिंग से लिख रहे हैं ना, उनका जो लेवल है बहुत ज्यादा इंप्रूव हो चुका है, वो खुद भी ये देख रहे होंगे। आप लोग भी खुद अपना एक्सपीरियंस शेयर जरूर क्या कीजिए कि आप लोग कब से आंसर लिख रहे हैं, नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए। और बहुत अच्छे से लगभग यहाँ पर जो भी आंसर लिख रहे हैं उनकी राइटिंग भी इंप्रूव हुई है। बहुत सारे तो ऐसे भी लोग हैं जो रेगुलर आंसर लिख रहे हैं, तो इसको जरूर कोशिश कीजिए रेगुलर आंसर लिखने की, ठीक है। अब समझते हैं यहां पर बात क्या की जा रही है। कोविड नाइनटीन के चलते हमारी कंट्री में लॉकडाउन लगा दिया गया है और लॉकडाउन जो है ये अब सत्रह मई तक चलने वाला है। हालांकि बहुत सारी चीजें ओपन कर दी गई हैं, अलग अलग जोन में डिवाइड कर दिया गया है, green zone, orange zone, red zone और इसी के साथ में कंटेनमेंट जोन यहां पर आप लोगों को देखने को मिला, जो मैंने बताया था, जिसमें बहुत ज्यादा केस आ जाते हैं उसको कंटेनमेंट जोन हम लोग बोलते हैं। तो अभी हमारी कंट्री में ऐसा नहीं है कि हम लोग जाकर आराम से कोर्ट में अपना केस एक तरीके से फाइल कर सकते हैं और वहां पर चीजों की सुनवाई हो सकती है, क्योंकि कोविड नाइनटीन के चलते सारी चीजें जो हैं वो बंद पड़ी हुई हैं। इवन UPSC ने भी जो प्रीलिम्स है वो पोस्टपोन कर दिया और बीस तारीख को डिसाइड करेंगे क्या डेट आने वाली है। तो कोई भी काम नहीं हो रहा है। ये तो छोड़िए, तो छोटी छोटी चीजें होंगी, UPSC हो गया, ये सारी चीजें हो गई, ओलंपिक तक पोस्टपोन यहां पर हो गए हैं जिसमें दुनिया भर के खिलाड़ी आते हैं, तो उससे आप लोग एक अंदाजा लगा सकते हैं कि ये महामारी कैसी है। तो यहां पर अब सबसे बड़ा जो रीजन आता है इसका सॉल्यूशन निकालने के लिए वो है टेक्नोलॉजी बेस्ड सॉल्यूशन, यानी कि जस्टिस अगर आप लोग प्रोवाइड करें ऑनलाइन तो कैसा रहेगा। तो ये सबसे शानदार तरीका आप लोग यहां पर बोल सकते हैं। तो इसी के बारे में यहां पर बात की जा रही है।
तो क्या क्या चीजें यहाँ पर की जा सकती है पहले इसके बारे में समझिए कि लॉकडाउन के चलते जो आज के डेट में कोविड नाइनटीन की जो केस यहाँ पर बढ़ रहे हैं, इसके चलते ऑनलाइन यहाँ पर चीजें जो हैं वो काफी आसानी से आप लोग प्रोवाइड करा सकते हैं। अगर आप लोग देखें पिछले लास्ट डेकेड, डेकेड का मतलब होता है दस साल, पिछले अगर डेकेड में आप लोग देखेंगे तो अमेजन, फ्लिपकार्ट, स्विगी, उबेर, ओला, जोमेटो, ये सारी ऑनलाइन ऐप की कंपनी है जिसमें आप लोग अलग अलग प्रोडक्ट खरीद सकते हैं, कहीं से खाना मंगा सकते हैं, कहीं से गाड़ी आप लोग किराए पर ले सकते हैं। तो दुनिया भर की चीजें इस तरीके से आप लोग को यहाँ पर देखने को मिल रही हैं और ये शानदार तरीके से अपने पैर जमा चुकी है और बहुत सारे लोग आज के डेट में यूज भी कर रहे हैं। आप में से भी बहुत सारे लोग इसको यूज किए होंगे कभी ना कभी, येस या फिर नो, तो आप लोगों ने जरूर यूज किया होगा। तो इस तरीके से यहां पर इसी पैटर्न पर हम लोग क्यों ऑनलाइन जस्टिस प्रोवाइड नहीं करा सकते, तो यही बात बोली गई है कि जैसी सिचुएशन अभी फिलहाल बनी है कि वर्क फ्रॉम होम यानी कि घर से ही अपना काम करो, तो इसके चलते यहां पर कभी भी आज तक किसी ने भी ऐसी सिचुएशन नहीं देखी होगी। ऑल ओवर वर्ल्ड एक साथ में किसी प्रॉब्लम की चपेट में आ गया हो, आज तक ऐसी कंडीशन नहीं होगी। तो फर्स्ट टाइम यहां पर ऐसा हो रहा है कि घर पर ही रहना एक नया नॉर्मल बनता जा रहा है, घर से ही काम करना है। आगे आने वाले टाइम में बहुत सारी भीड़ भाड़ आप लोगों को ज्यादा इलाके में देखने को नहीं मिलेगी, लोगों को यह लगेगा कि कहीं ना कहीं हम मुझे भी ये बीमारी नहीं लग जाए। तो आने वाले टाइम में नॉर्मल सिचुएशन होने में काफी टाइम लगेगा, ऐसा यहां पर बोला जा रहा है। तो क्यों ना टेक्नोलॉजी का यूज करके हम लोग स्पीडी डिस्पोजल करें केसेस के, जो भी केस अब तक यहां पर पड़े हुए हैं, और जल्दी से जल्दी लोगों तक सॉल्यूशन पहुंचाए। और ऐसा नहीं है कि इसका यूज कहीं पर किया नहीं गया है, हमारी कंट्री में टेक्नोलॉजी का यूज किया गया है और इसको एक तरीके से ऐसा देखा रहा है कि रे ऑफ होप यानी कि एक आशा की किरण है। यहाँ पर केरला हाईकोर्ट के द्वारा यहाँ पर कंडक्ट की गई प्रोसीडिंग ऑनलाइन थ्रू यहाँ पर चीजें जो लाइव स्ट्रीमिंग के थ्रू यहाँ पर चीजें चली ड्यूरिंग लॉकडाउन, हियरिंग भी की गई, घर से ही लोगों के द्वारा यहाँ पर बैठकर काम किया गया। लगभग थर्टी मैटर जो थे वो अर्जेंट इंपॉर्टेंस के वो यहाँ पर निपटाए गए। कई सारी बेल के केस और एप्लीकेशन भी यहाँ पर निकल कर आई। एडवोकेट और जो लो ऑफिसर थे वो अपने रेस्पेक्टिंग ऑफिसर जो भी अपने ऑफिस में थे या फिर घर से जहां से भी वो अपना पार्टिसिपेट कर रहे थे वो सब यहां पर पार्टिसिपेट कर रहे थे। तो टाइमली एक्सेस भी हो पाया और जस्टिस भी यहां पर मिल गया। जिस तरीके से जो केस है वो यहां पर आसानी से डिलीवर यहां पर किए जा सके, उनका सोल्यूशन निकला। तो एक कन्वेंशनल जो कोर्ट होता है उसके चलते यहां पर आप लोगों का जो बर्डन होता है, यहां जाना है, ये करना है, वो करना है, तो उसके कंपेयर में यहां पर काफी आसान है। तो नीड ऑफ आवर क्या है कि टेक्नोलॉजी को एक्सप्लोर करना है हम लोग को, ताकि ऐसे जो केस है उनको और ज्यादा यहां पर आसानी से डिलीवर किया जा सके। थोड़ा सा इसके बारे में कुछ पोर्शन हम लोग देख लेते हैं, डायरेक्ट भी क्वेश्चन आप लोगों से पूछा जा सकता है प्रीलिम्स में, थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। प्रीलिम्स जब मैं बोलता हूं तो इसका मतलब होता है ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन, किसी भी एग्जाम में आप लोग ये क्वेश्चन बन, बन सकते हैं, यानी कि जैसे EPFO की तैयारी कर रहे हैं या फिर पीसीएस, कहीं पर भी क्वेश्चन बन सकते हैं। जैसे ई कोर्ट जो प्रोजेक्ट है हमारी कंट्री में कब कॉन्सेप्चुअलाइज किया गया, यानी कि कब कॉन्सेप्ट इसका निकलकर हमारी कंट्री में आया, तो national policy and action plan for implementation of information and communication technology, ICT बोलते हैं, information and communication technology. Judiciary 2005 में यहां पर सबमिट की गई। ये ई कमेटी थी यहां पर सुप्रीम कोर्ट के द्वारा जब विजन किया गया कि कैसे जुडिशरी को information communication technology enable court हम लोग बना सकते हैं। तो ई कोर्ट मिशन मोड यहां पर जब प्लान निकल के आया पैन इंडिया, तो मॉनिटर किया गया और इसके लिए जो फंडिंग की बात की गई तो ये डिपार्टमेंट ऑफ जस्टिस यानी कि ministry of law and justice से यहां पर निकल के आया, जिसके चलते यहां पर इसको इंप्लीमेंट करने की बात की गई। ऑब्जेक्टिव क्या थे, ताकि इफिशिएंट यानी कि प्रॉपर वे में टाइमली जस्टिस प्रोवाइड कराया जा सके और सिटीजन सेंट्रिक सर्विस डिलीवरी यहां पर हो सके ई कोर्ट के थ्रू। दूसरा बोला गया इंस्टॉल और इंप्लीमेंटेशन और डेवलप किया जा सके एक सपोर्ट सिस्टम जिसके थ्रू यहां पर ये इंप्लीमेंटेशन इसका किया जाएगा। ट्रांसपेरेंसी और एक्सेसिबिलिटी भी यहां पर रहेगी, क्योंकि आप लोगों को पता है, जैसे मैंने बताया अभी साउथ इंडिया में अगर कोई केस आ रहा है तो सुप्रीम कोर्ट में कैसे आएगा। इसी के साथ में जुडिशियल प्रोडक्टिविटी भी बढ़ेगी, क्योंकि एक तरीके से जो क्वालिटी और क्वांटिटी, यानी कि केस की क्वालिटी भी बढ़ेगी और क्वांटिटी भी आप लोगों को देखने को मिलेगी। अफोर्डेबल हो जाएगा यहां पर, एक्सेसिबल हो जाएगा, कॉस्ट इफेक्टिव हो जाएगा, प्रिडिक्टेबल होगा और एक तरीके से रिलायबल और ट्रांसपेरेंट होगा। यानी कि ये सारी चीजें आप लोगों को देखने को मिलेगी अगर ऑनलाइन आप लोग जाते हैं। जरा सी देर में कोई ना कोई रिश्वत तो आप लोगों से मांग लेता है, कोई एक प्रिंट आउट निकाल के लेकर आना है वो रिश्वत मांग लेता है, कोई वकील हो गया उसको पैसे पकड़ाने पड़ते हैं। सारी चीजें अब आप लोगों को ऑनलाइन देनी पड़ेगी, तो उस पैसे का भी हिसाब रहेगा क्योंकि अकाउंट में पैसा जाएगा, अब फालतू का पैसा कोई यहां पर मांग नहीं पाएगा। तो ये भी एक अच्छा पहलू आप लोग इसका बोल सकते हैं। पर लेकिन सब चीजें अच्छी अच्छी दिखाई देती हैं तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो अच्छी अच्छी ही हैं, उसमें कुछ प्रॉब्लम भी आप लोगों को देखने को मिलेंगी। तो अब यहाँ पर आप लोगों को कई सारी हर्डल यहाँ पर देखने को मिलेंगी, जैसे पेंडेंसी ऑफ केस जो हमारी कंट्री में जो है वो काफी लार्ज स्केल पर है। अभी जो बात की जा रही है, अभी बोला जा रहा है कि इकोनॉमिक सर्वे जो 2019-20 के हिसाब से अगर हम लोग माने तो टैक्स से रिलेटेड जो केस हैं और जो रिवेन्यू से रिलेटेड केस हैं वो काफी लार्ज स्केल पर यहां पर पेंडिंग पड़े हुए हैं। तो सबसे बड़ी बात जो बोली जाती है, यहां पर बोला जाता है कि जो हमारी कंट्री में इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो ढंग का नहीं है, जजेस जो हैं वो प्रॉपर वे में प्रेजेंट नहीं रहते हैं, उसकी वजह से प्रॉब्लम देखने को मिलती है। तो यहां पर जो सबसे इंटरेस्टिंग बात इनके द्वारा बोली गई है कि देखिए कई बार ऐसा बोलते हैं कि ऐसी चीजें अवेलेबल नहीं है, वैसी चीजें अवेलेबल नहीं है, पर लेकिन ऐसा होता हुआ नजर नहीं आता है। चीजें होती हैं पर लेकिन उनका ढंग से यूटिलाइजेशन नहीं होता है। जैसे आप लोगों के पास है मान लीजिए लक्ष्मी किताब, लक्ष्मीकांत की किताब है पॉलिटी की, किसी ने आप लोगों को बोल दिया यार लक्ष्मीकांत नहीं अच्छी है, सुभाष कश्यप अच्छी है, नहीं यार इससे अच्छी कोई और किताब आ गई मार्केट में वो अच्छी है, तो आप लोग क्या करेंगे, आप लोगों के पास में जो प्रोडक्ट है उसकी आप लोग अहमियत नहीं रखेंगे, आप लोगों को लगेगा यार वो जरूर अच्छा है। ये बिल्कुल ऐसी है जैसे लेक्चर है, जैसे मान लीजिए यहां पर लेक्चर आप लोगों को जो मिल रहे हैं, आप लोगों को इसके लिए कोई फी पे नहीं करनी पड़ रही है। एक द्वारा, एक बच्चे के द्वारा यहां पर यह बात बोली भी गई थी, ग्रुप में पोस्ट की थी, मैं वो, मैं वही बात आप लोगों को बता रहा हूं। उसके द्वारा बोला गया कि सर यहां पर कई सारे बच्चे ऐसे हैं जो कि सीरियस नहीं है, मुझे पता है हाँ जो सीरियस नहीं है, पर लेकिन बहुत सारे ऐसे भी है सीरियस है, तो पॉजिटिव चीजें देखो। कुछ बच्चों को ऐसा लगता है कि फ्री में चीजें मिल रही है तो उसकी इंपॉर्टेंस नहीं है, और ये रियलिटी भी है। अगर कोई आप लोगों को आईफोन वाले जो एक तरीके से ऑप्शन है वो आप लोगों को बोले कि मैं, मैं आप लोगों को जो पचास हजार का फोन आ रहा है वही सारे फंक्शन मैं आप लोगों को ये आप लोगों को एक हजार के फोन में दूंगा, तो लोग जल्दी से विश्वास नहीं करेंगे कि हाँ ऐसा थोड़ी ना होता है। अब ये क्लास मैं आप लोगों को दे रहा हूं, सेम क्लास अगर आप लोग जाकर कहीं कोचिंग में लेंगे, उसके लिए पैसा पे करेंगे, तो वहां पर आप लोगों को लगेगा हाँ यार पैसा पे कर रखा है, और वहां पर इंसान थोड़ा सीरियस भी हो जाता है। जहां पर यह लगता है ना फ्री में चीजें मिल रही हैं, वहां पर ज्यादा सीरियस नॉर्मली देखने को नहीं मिलता है। सबके ऊपर नहीं इंप्लीमेंट हो रहा है, पर फिर भी ट्वेंटी फाइव परसेंट से लगभग पचास परसेंट के करीब लोग ऐसे देखने को मिलेंगे जिनको लगता है कि पैसे देकर ही अच्छी पढ़ाई की जा सकती है। अगर आज की डेट में देखो ऑनलाइन इतने सारे रिसोर्सेज अवेलेबल हैं, अगर कोई भी कोचिंग भी आप लोग ज्वाइन नहीं करते हो, आप लोग किसी भी किसी भी किसी तरीके के कहीं पर भी आप लोगों को जाने की जरूरत नहीं है, बस आप लोगों के पास में रिसोर्सेज होना चाहिए।
और वो भी आप लोगों को पता होना चाहिए कैसा रिसोर्सेज है। तो इस तरीके से आप लोग खुद ही घर बैठकर आसानी से तैयारी कर सकते हो अगर सिलेबस, पुराने क्वेश्चन पेपर, एक गाइडिंग मीडियम आप लोगों के पास में है। और उसके लिए मैंने सारी वीडियो बना रखी है, मैंने बना रखा है कैसे कैसे तैयारी करनी है, कैसे टाइम टेबल बनाना है, कैसे आंसर राइटिंग करनी है, किस तरीके से आप लोगों को निबंध लिखना है, ये सारी वीडियो ऑलरेडी बना रखी है। इसका रीजन यही है कि ताकि आप लोग कोई प्रॉब्लम फेस न करनी पड़े। तो ये सारी चीजें आप लोग एंजॉय कीजिए और ट्रस्ट कीजिए, जो क्वांटिटी, जो जिस तरीके की क्वालिटी आप लोगों को प्रोवाइड कराई जा रही है, कहीं जाकर देखोगे तो पैसे में भी ये चीजें आप लोगों को रेयरली इस तरीके की चीजें देखने को मिलेगी। पर लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि फ्री में है तो आप लोग उस तरीके से बोलो कि हाँ क्वालिटी कि हाँ कि फ्री में मिल रही है तो अच्छी क्वालिटी नहीं होगी, तो वो बोलना बिल्कुल गलत है। तो इस तरीके के डिबेट और डिस्कशन भी बिल्कुल गलत है। आप लोग चेक करते रहा करो क्वालिटी कैसी है, दूसरी चीजें भी देखते रहा करो जहां भी आप लोगों को सुटेबल लगता है, उसके बाद में फिर देखा करो कि क्वालिटी कैसी मिल रही है आप लोगों को, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि मैं आप लोगों को ये चीजें बोल रहा हूं, बस बेसिक पर्पज ये है कि उन लोगों को गुमराह मत करो जो बेचारे पैसा नहीं पे कर सकते हैं कि हाँ पैसे देकर अच्छी क्वालिटी मिलती है। बस ये रिक्वेस्ट है, कम से कम उन लोगों के बारे में आप लोग चीजें मत बोला करो, ठीक है। तो आगे चलते हैं। यहाँ पर जो बात की जा रही है, बोला जा रहा है कि इंफ्रास्ट्रक्चर अवेलेबल नहीं है हमारी कंट्री में, पर लेकिन अगर आप लोग देखें इनकम टैक्स की जो ट्रिब्यूनल है वो आधे डे काम करते हैं, यानी कि आधे डे क्या बस ये मानिए तीन चार घंटे कोर्ट चलेगा, उसके बाद में खत्म, बाकी पूरा टाइम खाली पड़ा रहता है। और कह रहे हैं कि इंफ्रास्ट्रक्चर अवेलेबल नहीं है। आप लोग यहां पर चला सकते हैं कि चार घंटे पांच घंटे के करीब यहां पर ये केस चलेगा, फिर ये केस चलेगा, अलग अलग ड्यूरेशन टाइमिंग रख सकते हैं, सबकी एक टाइम रखने की क्या जरूरत है। क्रिसमस और जो समर वैकेशन होती है पूरा एंजॉय किया जाता है, सारे मोस्ट जो जो केस रहते हैं वो सारे क्लोज रहते हैं। तो आप लोग ये देखिए, ये जो कोर्ट है आप लोग इनको भी यहाँ पर ओपन कर सकते हैं, आप लोग इनको बोल सकते हैं कम से कम वो लोग एक टाइम पर, मतलब एक तरीके से वो नहीं होता है कि आप लोग यहाँ पर ऑल्टरनेटिव जॉब रख सकते हैं क्या उस टाइम पर इन लोगों को यहाँ पर काम करने के लिए बुलाया जाएगा। इसी के साथ में कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं है, दुनिया भर के केस पड़े हुए हैं, कोई परफॉर्मेंस अच्छी नहीं है, केस चल रहे हैं बीस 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 पचास पचास सालों तक, कोई बोलने वाला नहीं है, तो इफिशियंसी भी नहीं है और परफॉर्मेंस भी नहीं है और कोई अकाउंटेबिलिटी भी नहीं है, कोई इनको चेक करे इसके बारे में। इंडियन अफोर्ड नहीं कर सकते हैं कोर्ट जाना, इसके चलते भी प्रॉब्लम देखने को मिलती है, क्योंकि प्रोसीजर काफी कॉम्प्लिकेटेड है, समझ में नहीं आता है कि क्या चल रहा है और क्या नहीं चल रहा है। अगर मोटे मोटे तौर पर मैं आप लोगों को बताऊं तो एक साइड में ई कोर्ट है जो इसके फेवर में बोलते हैं कि हाँ ई कोर्ट होना चाहिए, दूसरी साइड में बोल रहे हैं कि ई कोर्ट के फेवर में नहीं बातें जाती हैं। तो सबसे पहली फेवर में क्या है, एक्सेसिबिलिटी, यानी कि हर एक इंसान को कोर्ट का जस्टिस मिल जाएगा घर पर बैठे ही आराम से, ठीक है। बस इंफॉर्मेशन डिटेल शेयर करनी है। बेटर मैनेजमेंट यहां पर होगा, हो पाएगा, ईजी हो पाएगी फाइलिंग द केस, घर से ही बैठकर आप लोग आराम से केस फाइल करवा सकते हैं। सिक्योरिटी रहेगी यहां पर जो विटनेस है उनकी भी, और इस तरीके से विक्टिमाइजेशन यहां पर कम होगा, वरना गवाह मरने के चांसेस काफी ज्यादा रहते हैं। इसी के साथ में जो डेटा है वो भी फ्यूचर के लिए यहां पर सेफ और सिक्योर रखा जा सकेगा। ये नहीं है कि कहीं पर कोर्ट में आग लग गई यार, सारा डेटा सेट, सारा डेटा जलकर राख हो गया, तो ऑनलाइन केस रहेगा, तो ये एक अच्छी बात है। पर लेकिन कुछ नेगेटिव चीजें भी आप लोग बोल सकते हैं। स्किल्ड टेक्नोलॉजी लेबर फोर्स आप लोगों को यहां पर रिक्वायरमेंट होगी इसके लिए। इसी के साथ में बहुत सारे लोगों को डिजिटल जो है वो समझ में नहीं आता है, तो उनके लिए आप लोगों को अलग से थोड़ा सा डिजिटल अवेयरनेस फैलानी पड़ेगी। लैक ऑफ जो फंडिंग यहाँ पर एक तरीके से ऐसी इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करने के लिए बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, पैसा देने के लिए तैयार नहीं है यहाँ पर। इसी के साथ में वनरेबल कंडीशन डेटा सिक्योरिटी जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है आज के डेट में हमारी कंट्री में कोई लो भी नहीं है इसके रिलेटेड कि डेटा सिक्योरिटी को कैसे प्रॉपर वे में लेकर चलना है। केस पुट्टास्वामी केस के बाद में प्राइवेसी को फंडामेंटल राइट बनाया गया 2017 में। तो तब से लेकर अगर आज तक आप लोग देखोगे हमारी कंट्री में पेंडिंग पड़ी हुई है जो अब तक कमेटी, अच्छा उस कमेटी का नाम बताइए जो इसके बाद में बनाई गई थी कि हाँ एक केस यहाँ पर हमारी कंट्री में एक, एक लो होना चाहिए, तो कौन सी कमेटी यहां पर बनाई गई थी, ठीक है, तो उस कमेटी का आप लोग नाम बताइए। उसके द्वारा कई सारी अच्छी सजेशन दिए गए पर लेकिन अब तक उनको भी इंप्लीमेंट नहीं किया गया, उनके ऊपर भी यहां पर अब तक एनालिसिस चल रहा है। तो हमारी कंट्री में एनालिसिस पैरालिसिस वाली बड़ी अच्छी चीजें चलती हैं, यानी कि सोचने में इतना टाइम लगा देते हैं, इतने टाइम में तो लोग उसको इंप्लीमेंट करके अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो उसको सही कर लेते हैं। हमारी कंट्री में काफी बड़ी प्रॉब्लम है। जब हमारी कंट्री के प्रोजेक्ट चाइना के साथ में कंपेयर किए जाते हैं अलग अलग कंट्रीज में, तो हमारी कंट्री में वो प्रोजेक्ट ऐसे कैसे पड़े हुए हैं और चाइना काम खत्म कर कर भी निकल कर चला गया। तो इससे भी हमारी कंट्री की इमेज काफी खराब होती है जब इंटरनेशनल लेवल पर हमारे इन्वेस्टमेंट की हम लोग बात करते हैं। वही चीजें कंट्री के अंदर भी देखने को मिलती है। तो ये गलत चीजें इनको सुधारना चाहिए। हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के बारे में बात करें तो कोर्ट नॉर्मली क्या काम करते हैं, लॉ को इंटरप्रिटेशन करने का काम ज्यादा करते हैं। इसी के साथ में अगर आप लोग देखेंगे जो लॉयर होते हैं दोनों साइड वो फिजिकली प्रेजेंट रहना जरूरी होते हैं अगर आप लोग नॉर्मल तरीके से काम करते हैं। तो इसी के चलते कभी एडजन हो रहा है बहुत सारे रीजन की वजह से, तो कई सारी प्रॉब्लम देखने को मिलती है। पर लेकिन अगर आप लोग ऑनलाइन वर्चुअल जुडिशरी लेकर चलोगे तो क्या होगा, आप लोग सारी चीजें ऑनलाइन वाया मेल के थ्रू यहां पर सबमिट कर सकते हैं, पहली बात। दूसरी बात यहां पर यह केस जो होगा वो ऑन the basis जो अवेलेबल इंफॉर्मेशन होगी, यानी कि जज को जो भी मेल आप लोगों ने किया होगा डेटा, उसके बेस पर जज जो करेगा उसका एनालिसिस करेगा, उसके बाद में अपना डिसीजन सुनाएगा। पर लेकिन आप लोगों को यहां पर टाइम भी दिया जाएगा कि आप लोग अपना कमेंट कर सकें, फिर से आप लोग अपना मेल कर सकें, जो भी आप लोगों को प्रॉब्लम है अवेलेबल करा सके मटेरियल। तो जज क्या करेगा, फिर सारे कमेंट और अवेलेबल मटेरियल से के थ्रू जाकर एक फाइनल जजमेंट यहां पर आप लोगों के सामने लेकर आएगा। तो इससे कई सारी चीजें जो हैं, जो एरर हैं वो भी एलिमिनेट हो जाएंगी, एक क्वालिटी जस्टिस प्रोवाइड करा दिया जाएगा। आज वो अवेलेबल नहीं है, आज ये अवेलेबल नहीं है, वो सारी प्रॉब्लम दूर हो जाएगी, टाइम पर पहुंचना, ये सारी चीजें यहां पर दूर हो जाएंगी, यानी कि एक अच्छा आप लोगों का सोल्यूशन यहां पर निकलता हुआ नजर आएगा। वर्चुअल रिजल्ट जो है आज के डेट में अगर आप लोग देखें जुडिशरी का, वो टाइम सेविंग भी है और कॉस्ट सेविंग भी है और जल्दी से जल्दी यहां पर रिजल्ट निकल कर आ रहा है। तो एफिशिएंसी आप लोगों को यहां पर देखने को मिलेगी, डबल हो जाएगी एकदम। और यहां पर तो यह भी बोला जा रहा है कि सिविल केस को भी इसी तरीके से डील करना स्टार्ट कर दिया है, तो जुडिशियल जो फंक्शनिंग है वो जल्दी जल्दी सारे केस जो निपटा पाएंगे, जो दुनिया भर के केस मैंने आप लोगों को स्टार्टिंग में बताए थे। तो हेल्थ क्राइसिस एक तरीके से इकोनॉमिक फ्रंट पर भी और दूसरी साइड में भी हम लोग को एक मौका दे रहा है कि हम लोग एक तरीके से आउट ऑफ द बॉक्स सोचकर चले, यानी कि अपनी रूढ़िवादी थिंकिंग नहीं रखी जो चल रहा है वैसे चलने दो, उसको चेंज करो थोड़ा सा। तो माइंडसेट जो है यहाँ पर एक तरीके से एक नए तरीके से हम लोग चेंज कर सकते हैं और चेंज करने की जरूरत भी है जिस तरीके से आज की डेट में रिक्वायरमेंट है यहाँ पर। तो ओवरऑल जो भी चीजें यहाँ पर उसको इंप्रूव करने के लिए बोला जा रहा है कि सत्तर परसेंट के करीब जो केस हैं वो हम लोग बिना कोर्ट में जाए सोल्व कर सकते हैं। सोचिए जो यहाँ पर तीन करोड़ के करीब केस हैं, तो अगर इनका सत्तर परसेंट के करीब हम लोग बिना कोर्ट में जाए ही सोल्व कर पा रहे हैं तो कितना अच्छा यहाँ पर रहेगा। तो यही एक तरीके से यहाँ पर जो प्रोसीजर है, जो वर्चुअल जुडिशरी, वो हमारी लाइफ का पार्ट बन जाएगा अगर ढंग से इसको इंप्लीमेंट किया जाएगा टेक्नोलॉजी और सब चीजों का यूज कर कर, ठीक है। तो ये है बेसिकली जिसके बारे में आप लोग याद रख सकते हैं। अब ये बताइए कि जुडिशरी को अंधा क्यों बोला जाता है। नॉर्मली इसके सामने एक पॉजिटिव चीज है इसको अंधा बोलने का। पॉजिटिव चीज यहां पर यह है कि जुडिशरी जो होती है वो ये देखती है कि मुझे कोई ऐसा नहीं दिखता है कि ये अमीर है, ये गरीब है, ये ताकतवर है या फिर ये कमजोर है। यानी कि जब मैं यहां पर डिसीजन सुनाती हूं, जुडिशरी का ये मानना है कि वो यहां पर एक तरीके से पार्शियल नहीं रहता है, इंपार्शियल तरीके से काम करता है। यानी कि आंखों पर पट्टी बंधा होना दिखाता है कि जुडिशरी जो है वो इंपार्शियल है। तो इसका मतलब यह है कि चाहे वहां पर कोई रिक्शा वाला हो, चाहे वहां पर प्राइम मिनिस्टर खड़ा हो, तो सीधा सीधा बात यह है कि यहां पर एक तरीके से कि उसको कोई फर्क नहीं पड़ता है, उसको बस ये पता है कि हाँ क्या जुर्म किया है और उसका सोल्यूशन निकल कर आना है। नॉर्मली तो एग्जैक्ट तो बात यह है, पर लेकिन आज की डेट में क्या बोला जाता है, ये बोला जाता है कि जुडिशरी जो है वो अंधी इसलिए है क्योंकि वो खुद कुछ नहीं देख सकती। जो उसको जज, जो उसको यहाँ पर वकील दिखाएंगे, जो जज बोलेंगे, वही सारी चीजें सामने निकल कर आएगी। यानी कि कहने का मतलब ये है जो सबूत यहाँ पर उसके सामने रखे जाएंगे वो उसके बेस पर ही डिसीजन देगी, खुद अपना उसका कोई डिसीजन नहीं होता है। यानी कि एक तरीके से अंधी है, वो खुद कुछ नहीं देख सकती है। अगर झूठे गवाह झूठे सबूत ला दिए तो उसी के बेस पर वो केस सुनाएगी। आज के डेट में ये बोला जाता है। पर लेकिन जो फर्स्ट बात मैंने बोली है इंपार्शियलिटी रखने के लिए, वो यहां पर ट्रू फैक्ट है, ठीक है। तो क्वेश्चन भी बने तो इसके बारे में भी आप लोगों के माइंड में कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट यहां पर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है इक्का दुक्का, इनके बारे में एक बार आप लोगों को बता दूं। इंडिया में कल, इंडिया में यहां पर कल नहीं, ये चार तारीख को, ठीक है, तो चार तारीख को हमारी कंट्री में लगभग तीन हजार आठ सौ पिछहत्तर के करीब नए केस निकल कर आए। मतलब टोटल मिला जा रहा है यहां पर तो तीन हजार नौ सौ बीस के करीब केस बोले जा रहे हैं। और जो डेथ हुई यहां पर ये एक सौ चौरानवे के करीब यहां पर डेथ हुई, जो कि सबसे ज्यादा देखने को मिलेगी। गुजरात, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, दिल्ली के अंदर ये केस निकल कर आए। तो इसके चलते जैसे यहां पर चीजें ओपन की गई हैं तो आप लोग यहां पर नंबर ऑफ केसेस में जो बढ़ोतरी हुई है वो देखने को मिल रही है। जाने अनजाने में, आनन फानन में बहुत सारे केस अब सामने निकल कर आएंगे। वेस्ट बंगाल जो है यहाँ पर टोटल एक सौ चौरासी जो डेथ हुई है उसमें से बहत्तर जो डेथ हुई है अकेले वेस्ट बंगाल के अंदर देखने को मिली है। तो ये आप लोगों को अपने आप को सिक्योर रखना काफी जरूरी है, तो थोड़ा सा इसके बारे में ध्यान रखिएगा। अगर कोई बुजुर्ग है उसका थोड़ा ज्यादा ध्यान रखिएगा। अगर कुछ बाहर जाकर सामान लेके आना है आप ही लाइएगा, और जब तक अपने घर वालों को टच नहीं करना है जब तक आप लोग अपने आप को ढंग से हाथ पैर मुंह वगैरह धुल लो अच्छे से, और कोशिश कीजिए साबुन से अगर हाथ धुल लें तो मिनिमम बीस सेकंड तक आप लोगों को अपने हाथ पर साबुन लगाकर रखना है, यानी कि मलते रहिए उसको अच्छे से हाथ धुलते रहिए। याद होगा मैंने एक वीडियो शेयर की थी फेसबुक पर, उसमें बताया गया था कि हाथ धोना कैसे है, वो भी तरीका वहां पर बताया गया था। तो ये चीजें भी आप लोगों को छोटी छोटी चीजें पता होनी चाहिए, तो वो भी चीजें आप लोग याद रखिएगा। आज की डेट में एक और इंपॉर्टेंट फैक्ट है, हमारी कंट्री के बहुत सारे जो लोग हैं वो अलग अलग कंट्री में फंसे हुए हैं, तो उनको अपनी कंट्री में लाने की बात की जा रही है। तो इसके लिए अलग अलग से चार्ज यहां पर किया जा रहा है। बोला जा रहा है कि जो आज की डेट में जो फ्लाइट है वो यहां पर चार्ज करेंगे, यहां पर ऐसा नहीं है कि फ्री में यहां पर लाया जाएगा, क्योंकि वो भी काफी ज्यादा बर्डन फेस कर रही है। तो डिफिकल्ट है यहां पर एयरलाइंस के लिए कि वो एक तरीके से फ्री में यहां पर ये सर्विस प्रोवाइड करा सके। तो क्या बोला जा रहा है, अगर कोई शिकागो से या सैन फ्रांसिस्को या फिर जो दूसरी कंट्री है, मतलब एक तरीके से USA की साइड से अगर कोई आता है तो यहां पर एक लाख के करीब यहां पर बेसिकली इसकी कॉस्ट पड़ेगी।
अगर कोई लंदन वगैरह से आता है, मुंबई अहमदाबाद हमारी कंट्री में, तो पचास हजार के करीब कॉस्ट पड़ेगी। अगर कोई दुबई वगैरह से आता है यहाँ पर, दुबई से आते हैं यहाँ पर तो लगभग तेरह हजार के करीब, और अबू धाबी से आते हैं यहाँ पर तो पंद्रह हजार के करीब, सिंगापुर से आता है तो बीस हजार के करीब। ये सारी चीजें जो मैनेज कौन करेगा, हमारी कंट्री का एयर इंडिया मैनेज करेगा, जिसको बोलते हैं डूब गई थी फ्लाइट, तो वही यहाँ पर बाद में काम आता है। तो एक तरीके से वो नहीं बोलते हैं, यही यहाँ पर बाद में काम आता है। प्राइवेट वाले अभी यहाँ पर कोई अभी पार्टिसिपेट नहीं करें, तो देखते हैं कब तक पार्टिसिपेशन देखने को मिलेगा, इसके बारे में आप लोग याद रखिएगा थोड़ा सा। आगे चलते हैं, बहुत ही बुरी दुर्घटना आप लोग बोल सकते हैं हमारी कंट्री में। पांच हमारी कंट्री के जो काबिल ऑफिसर हैं वो शहीद हो गए। और सबसे बुरी बात क्या है यहाँ पर, जो, जो ये शहीद हुए यहाँ पर, इसके चलते जो यहाँ पर टेररिस्ट हैं वो ओनली दो टेररिस्ट मारे गए, यानी कि इतने सारे लोग शहीद हो गए, वो भी इस रेंज के लोग शहीद हो गए। इसका मतलब ये नहीं कि छोटे जो सिपाही हैं वो शहीद हो जाने चाहिए, नहीं। सबसे बड़ी बात यह है कि ये सबसे बाद में नॉर्मली चलते हैं, सबसे आगे कौन रहता है, सबसे आगे नॉर्मली रहती है जो टीम रहती है, जो हमारे जवान रहते हैं, जो ऑफिसर रैंक के जो लोग होते हैं वो सबसे बाद में यहां पर आते हैं। उन लोगों को मार देना, वो भी ओनली दो टेररिस्ट के द्वारा। वो तो इससे यहां पर जो राइटर है वो ये कहना चाह रहे हैं कि कैसी स्ट्रेटजी और कैसा प्लान हम लोग लेकर चल रहे हैं, उसके ऊपर ये क्वेश्चन मार्क लगाता है, ठीक है। तो ये है बेसिक मतलब यहां पर बोलने का, इंसान की किसी की भी जान नहीं जानी चाहिए, पर फिर भी हमारी इस रेंज के ऑफिसर पर जाकर अटैक कर दिया, तो इससे पता चलता है कि हमारे प्लान कैसे हैं। आप लोगों को पता है जो राइटर यहां पर बोल रहे हैं कि 5 अगस्त को हमारी कंट्री में जो भी आर्टिकल 370 के साथ में छेड़खानी की गई, तब से लेके आज तक का जम्मू एंड कश्मीर के अंदर नॉर्मल कंडीशन नहीं बन पाई है। इसका बहुत बड़ा रीजन ये भी है कि लोगों के अंदर का एक ट्रस्ट खत्म हो गया है और हम लोग अब तक वो ट्रस्ट नहीं बना पाए हमारी कंट्री की गवर्नमेंट। तो यहाँ पर हंदवारा वाला एरिया है, यहाँ पर ये हंदवारा वाला एरिया श्रीनगर के अंदर में यहाँ पर ये आप लोग देखते हैं, यहाँ पर पाकिस्तान हो गया, तो बॉर्डर ही यहाँ पर लगभग आप लोग बोल सकते हैं। तो ये सिचुएशन यहाँ पर देखने को मिली जो हमारी कंट्री के तीन पांच जवान यहां पर शहीद हो गए। तो इसके चलते जो राइटर है वो यही बात बोल रहे हैं कि लास्ट सैटरडे जो भी यहां पर कंडीशन देखने को मिली, तो इसमें यहां पर जो हंदवारा के अंदर में यहां पर जो कि कुपवाड़ा वाले एरिया में देखने को मिलता है, नॉर्मली भी यहां पर पाकिस्तान की साइड से ऐसी उल्टी सीधी हरकतें कई बार देखने को मिलती है, पर लेकिन सिचुएशन यहां पर यह कि अनयूजुअल कंडीशन ये देखने को मिली कि इतने हाई स्किल्ड और इतने सारे जो मोटिवेटेड सोल्जर यहां पर देखने को मिलते हैं नॉर्मली, अगर इस तरीके से ऑफिसर ही मारे जा रहे हैं तो नीचे लेवल के जो सिपाही हैं उनके इसके उनके माइंड पर इसका क्या इंपैक्ट पड़ेगा। कर्नल रैंक का यहां पर पर्सन मारा जा रहा है, इसी के साथ में मेजर मारा जा रहा है, दो अदर रैंक के लोग मारे जा रहे हैं, इसी के साथ में एक पुलिस भी जो यहां पर सब इंस्पेक्टर है उनकी भी जान जा रही है। तो ये सारी सिचुएशन यहाँ पर, तो इससे पता चलता है कि कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तो प्रॉब्लम रही होगी, कोई ना कोई ऐसी सिचुएशन क्रिएट हुई होगी जिसके चलते यहाँ पर एक दो इंसान जो है इतनी बड़ी रैंक के लोगों को यहाँ पर मारकर चले गए। तो यहाँ पर जो बात की जा रही है, सैटरडे आफ्टरनून को इन्फॉर्मेशन मिली इंटेलिजेंस के थ्रू यहाँ पर कि टेररिस्ट जो है प्रेजेंट है यहाँ पर, जो टेररिस्ट प्रेजेंट थे यहाँ पर, तो उसके चलते ही जो आशुतोष शर्मा ये यहाँ पर कर्नल थे, तो यहाँ पर ये 21 राष्ट्रीय राइफल के कर्नल थे, मेजर अनुज सूद, नायक राजेश, इसी के साथ में लेंस नायक जो थे यहाँ पर दिनेश सिंह, और इसी के साथ में सब इंस्पेक्टर थे यहाँ पर शकील काजी, ये ये जम्मू एंड कश्मीर के सब इंस्पेक्टर थे यहाँ पर। तो ये सारे वहां पर साइट पर पहुंचे।
साइट पर पहुंचने के साइड में इंटेंस फायरिंग वहां पर देखने को मिली। तो यहां पर यह माना जा रहा है एक, एक काओ एक तरीके से वहां पर एक वो नहीं है जिसमें गाय वगैरह रखते हैं वो थी, और एक बिल्डिंग थी। तो पहले तो बहुत देर तक फायरिंग चली, फिर फायरिंग रुक गई। तो एक तरीके से इनको यह लगा कि यहां पर कहीं ना कहीं उनकी जान जा चुकी है। तो इनके द्वारा जो पर्टिकुलर बिल्डिंग थी सामने उसमें एंट्री की गई। तो वहां पर फिर जब बहुत देर तक रिप्लाई नहीं आया तो फिर पता चला कि सीधे सीधे कि सात लोगों की जान चली गई है। सात लोगों में से पांच हमारी कंट्री के ये जो जाबाज सिपाही थे जिनकी जान गई है, बाकी के दो वो दरिंदे एक तरीके से कुत्ते आप लोग बोल सकते हैं, क्योंकि कुत्ते की पूंछ हो चुकी है। उनको बस ये लगता है कि किसी न किसी तरीके से इंडिया को नुकसान पहुंचाना है। पता नहीं क्या सोचकर कैसी मेंटेलिटी रखकर यहाँ पर ये काम करते हैं, जैसी ऐसी हरकतें इनकी देखने को मिलती है बार बार। तो वही सिचुएशन यहाँ पर देखने को मिली, पर लेकिन वो अपनी हरकतों से बाज नहीं आएंगे, ये हम लोग देख रहे हैं 1947 से। हमको अपना प्लान ऐसा करना पड़ेगा ताकि वो हमारे ऊपर इस तरीके से सेंध ना लगा सकें। तो इसी के चलते यहां पर हम लोग को देखने को मिलेगा कि देखिए एक तरीके से जो मोराल है वो भी कहीं ना कहीं डाउन हो जाता है। हमारा ऑपरेटिंग प्रोसीजर कैसा चल रहा है उसको देखना पड़ेगा। तो कहीं ना कहीं ये क्वेश्चन मार्क लगा रहा है, ये प्रॉक्सी वार आज से नहीं चल रही है, ये ऐसे ही चलती रहेगी और आगे भी ऐसे ही कंटिन्यू रहेगी, क्योंकि ये रुकने वाली यहां पर नहीं है। तो हम लोग को देखना पड़ेगा कि हम लोग को कैसे लेकर चलना है, क्योंकि हम लोग नोटिस ही नहीं कर पा रहे हैं कि एनकाउंटर जो है वो जो था ये एंड हो गया, पर लेकिन हमको ये पता नहीं चला कि क्या क्या चीजें चल रही हैं। बाद में पता चला कि पांच लोग जो है हमारी कंट्री के शहीद हो गए। तो ये इस तरीके से आप लोग सिचुएशन को समझ सकते हैं कि किस तरीके से हम लोग अपने प्लान को लेकर चल रहे हैं, किस तरीके की ट्रेनिंग लेकर चल रहे हैं, क्या क्या कंडीशन बन रही है। जब यहाँ पर ऐसी सिचुएशन को हम लोग अगर टैकल करने को ढंग से टैकल नहीं कर पाएंगे और लोगों की जान जाएगी, तो फिर ये कहीं ना कहीं सामने वाले का हौसला बढ़ाती है। पाकिस्तान ऐसी हरकतें करने के लिए और ज्यादा उनके अंदर मोटिवेशन आएगा, क्योंकि यही तो उदाहरण देते हैं कि देख तेरे भाई ने जाकर वहां पर इतने लोगों को मार दिया, जैसे कि कसाब वाली कंडीशन देखने को मिली। क्या दरिंदा वाला माइंड क्रिएट किया गया था, ये बोला गया था कि तुमको तुम्हारी रूह को जन्नत में पता नहीं क्या क्या मिलेंगी, ये सौगात, पता नहीं यार, मतलब वो मूवी जब मैंने देखी ना मुझे लगा कितना एक तरीके से इंसान का जानवर बना देते हैं वो लोग ऐसी ऐसी बातें बोल बोल कर। तो यही सिचुएशन यहां पर देखने को मिलती है। तो इस तरीके से आज के में हम लोग को चीजों को चेंज करने की जरूरत है। अनरेस्ट जो देखने को मिल रहा है सोसाइटी में, ये तब से देखने को मिल रहा है जब से ये आप लोगों को पता है हमारी कंट्री में जम्मू एंड कश्मीर के स्टेटस को चेंज किया गया है, तो तब से अनरेस्ट देखने को मिल रहा है। तो पाकिस्तान को डिटरेंस तो क्रिएट हुआ नहीं, तब से उनका जो गोल है वो और ज्यादा बढ़ गया है। तो तब से लेकर अब तक का ये बोला जा रहा है कि 127 दिन का अगर हम लोग एनालिसिस करते हैं तो 55 टेररिस्ट हैं जो यहां पर मारे गए हैं इस पर्टिकुलर रीजन में, ठीक है। तो इससे मनाकर चलते हैं कि लगभग एवरी डे नॉर्मल तरीके से देखा जाए एवरी टू डे लगभग हर दूसरे दिन में एक टेररिस्ट यहां पर मारा जा रहा है। तो इससे यह समझ में आता है कि जो सिचुएशन यहां पर पहले थी वो और ज्यादा यहां पर खराब हो गई है। तो सबसे बड़ा रीजन तो ये है कि यहां पर लोगों को ट्रस्ट में नहीं लिया गया था, तो लोकल लोग भी जो है यहां पर कहीं फिर लार्ज स्केल पर सब नहीं है, बहुत ऐसे हैं कि कुछ लोग यहां पर सपोर्ट करें जिनके अंदर जो खासकर खुन्नस भरी हुई है यहां पर सेंट्रल गवर्नमेंट को लेकर, तो वो यहां पर ये सारी हरकतें कर रहे हैं। तो इसके चलते सेंट्रल गवर्नमेंट को कम से कम समझना चाहिए कि कैसे चीजों को नॉर्मलाइज करना है, क्योंकि हमारी ही कंट्री के लोग हैं, उनको गुमराह किया जा रहा है। अगर हम लोग वहां पर उनको एक तरीके से ढंग से लेकर नहीं चलेंगे, प्रॉपर वे में ऐसा माहौल अच्छा वहां पर बनाया जाए ताकि जॉब वगैरह क्रिएट हो सके, लोग अपने काम में बिजी रह सके, फालतू की हरकतों में ना देखें। पर लेकिन एक बात तो है कि हर तालाब में कोई ना कोई एक गंदी मछली मिली जाती है।
तो अब हम लोग को देखना है कि उस गंदी मछली से बाकी के दूसरे लोगों को कैसे बचाना है। तो जो यहाँ पर इस तरीके से जो चीजें हैं यहाँ पर उसको कैसे नॉर्मलाइज करना है वो हम लोग को समझना पड़ेगा। जम्मू एंड कश्मीर एक खतरनाक एक, एक फ्लो की तरफ को बह रहा है, तो हम लोग को समझना पड़ेगा कि इस फ्लो को रोकना कैसे है, क्योंकि ये एक ऐसा पॉइंट है अगर यहां पर हम लोग नहीं रोक पाएंगे तो अभी यहां पर हम लोग चीजों को फिर नॉर्मलाइज नहीं कर पाएंगे। तो अब हम लोग को सॉल्यूशन कुछ ना कुछ देखना चाहिए, कुछ तरीके देखने चाहिए कि कैसे ये प्रवृत्ति जो है इसको रोका जा सकता है, क्योंकि at the end of the day solution निकालना ही पड़ेगा। अगर सॉल्यूशन नहीं निकलेगा तो ये सिचुएशन नहीं रुकने वाली है, जैसे यहाँ पर चल रही है अभी ऐसे ही बढ़ती रहेगी और पिछले दिनों से आप लोग को देखने को भी यहाँ पर मिल रही है। कई सारे हमारे फैमिली मेंबर हैं यहाँ पर जो जम्मू एंड कश्मीर से आते हैं, वहां पर अब तक इंटरनेट भी ढंग से रिस्टोर नहीं किया गया है, तो इसके चलते बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिनकी जो पढ़ाई है वो काफी बेकार होती नजर आ रही है। तो ये सारी सिचुएशन आप लोग देख सकते हैं। तो उनकी क्या गलती है, जो पढ़ना चाहते हैं, जो कुछ करना चाहते हैं, उनको भी इसकी वजह से प्रॉब्लम देखने को यहाँ पर मिल रही है। तो ये चीजें हैं, देखते हैं कब तक चीजें नॉर्मलाइज हो पाती हैं। तो कम से कम हम लोग को एक दूसरे का साहस बढ़ाते रखना चाहिए इन सब सिचुएशन के चलते। नेक्स्ट यहाँ फिर से वही बातें की जा रही है कि देखिए इकोनॉमिक ग्रोथ जो है वो डाउन हो रहा है, तो उसके लिए बूस्ट करने के लिए क्या करना चाहिए। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात है कंजप्शन बढ़ना चाहिए और इन्वेस्टमेंट बढ़ना चाहिए। यानी कि इसको मैं आप लोगों को वैसे ही समझाता हूं बिल्कुल कि डिमांड बढ़ना चाहिए और सप्लाई बढ़ना चाहिए। मान लीजिए आज की डेट में मैंने मार्केट में पेन सप्लाई करना स्टार्ट कर दिए, ठीक है, पर लेकिन वहां पर उनको कोई खरीद ही नहीं रहा है, तो एक टाइम पर आकर मैं क्या करूंगा, मैन्युफैक्चर करना बंद कर दूंगा। क्यों? क्योंकि ऑलरेडी इतना माल पेंडिंग पड़ा हुआ है कि उसको कोई खरीद ही नहीं रहा है। पर लेकिन जैसे यहाँ पर स्कूल खुलते हैं, यहाँ पर बच्चे पढ़ना स्टार्ट करते हैं, मार्केट में चीजें होना स्टार्ट होती हैं, तो फिर से यहाँ पर सप्लाई एक तरीके से मार्केट में डिमांड बढ़ जाएगी, तो लोग खरीदने वाले आ जाएंगे, तो फिर से सप्लाई स्टार्ट हो जाएगी। इसको उदाहरण के लिए आप लोग आज के में बोल सकते हैं, जो ऑयल के टैंकर हैं लोगों के सबके भरे खड़े हैं। आज की डेट में ऐसा भी हुआ यहाँ पर USA के अंदर में ये बोला गया कि ये तेल खरीद कर लेकर जाओ, इसके चलते आप लोगों को पैसा भी मिलेगा, यानी कि तेल भी मिल रहा है और पैसा मिल रहा है, यानी कि आम के आम और गुठलियों के दाम। तो ये चीजें यहाँ पर अभी देखने को मिली। ये चीजें कब होती है? जब चीजें ओवरफ्लो हो जाती है। उनको ये लग रहा है कि अगर हम लोग को अब ये तेल रखने के लिए अलग से अरेंजमेंट करनी पड़ेगी, अलग से इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करनी पड़ेगी, तो और ज्यादा पैसा खर्च करना पड़ेगा। इससे अच्छा तो ये कि फ्री में भी बांट दो इसे तो सही रहेगा। तो जब यहां पर फ्री में बांटने की बात आती है तो इसका मतलब ये कि डिमांड ही नहीं है मार्केट में। अगर डिमांड नहीं है तो जो मैन्युफैक्चर करने वाले हैं उनका मोटिवेशन भी डाउन होता है। तो यही चीजें यहां पर देखने को मिलती है। तो सबसे पहले यहां पर एक कंजप्शन होना चाहिए और इन्वेस्टमेंट देखने को मिलेगा, क्योंकि कुछ ऐसे भी लोग हैं जो काफी पुअर हैं, उनके पास पैसा ही नहीं है, दो टाइम की रोजी रोटी तो उनको मिल नहीं रही है, वो कैसे यहाँ पर अच्छे अच्छे कोई सामान खरीद पाएंगे। तो ये सिचुएशन देखने को मिल रही है। लोग खाने के लिए यहाँ पर तरस रहे हैं और आप लोग इन्वेस्टमेंट की बात करें तो डिमांड तो आज की डेट में कहीं की है, सबसे ज्यादा खाने की है, जिस तरीके से आप लोग यहाँ पर देख रहे हैं जो डिस्ट्रीब्यूशन किया जा रहा है, क्योंकि एक तरीके से वही कहेंगे तो जान है तो जहान है, यानी कि खाना मिल रहा है तो लोग जिंदा रहेंगे। तो ये काफी ज्यादा जरूरी है इस तरीके से कि सबसे पहले आप लोग क्या करना चाहिए, डिमांड के चलते आप लोगों को पहले लोगों को पहले घर से निकलने के लिए थोड़ा सा रियायत देनी पड़ेगी, अच्छे काम करने के लिए इन्वायरमेंट तैयार करना पड़ेगा। जैसे कि खेत में किसान काम कर रहे हैं उनके लिए सपोर्ट प्रोवाइड करो, इसी के साथ में कंपनी जो है उनको आराम आराम से ओपन करो ताकि जो लोग वहां पर काम कर रहे हैं वो आराम से काम कर सकें।
इसी के साथ में जो भी रेडे ठेली वाले हैं उनको आप लोग प्रॉपर सोशल डिस्टेंसिंग के थ्रू काम करने का एक थोड़ा सा एक अच्छा माहौल प्रोवाइड कराओ, लोगों के अंदर माइंड में फियर न रहे, वो सारी चीजें आप लोगों को देखने को मिलेगी। गवर्नमेंट को इन्वेस्टमेंट यहां पर करना पड़ेगा क्योंकि प्राइवेट कोई भी ऐसे टाइम पर इन्वेस्टमेंट करने के लिए तैयार नहीं होगा। रीजन सीधा सीधा ये, इन्वेस्टमेंट वहां पर किया जाता है जहां पर प्रॉफिट निकल के आता है प्राइवेट के थ्रू। अगर उनको प्रॉफिट नहीं मिलेगा तो वो वहां पर इन्वेस्टमेंट नहीं करेंगे। तो इसी के चलते यहां पर गवर्नमेंट को ही यहां पर अपना आगे निकल कर आना पड़ेगा ताकि चीजों को नॉर्मलाइज थोड़ा किया जा सके। और ये जो प्रॉब्लम चल रही है इसमें से आप लोगों को ग्रेजुअली एग्जिस्ट करना पड़ेगा। ये ऐसा नहीं है कि एकदम आप लोग यहां से निकलकर भाग जाओगे इस पर्टिकुलर सिचुएशन से। तो आराम आराम से आप लोगों को यहां पर समझना पड़ेगा सिचुएशन क्या चल रही है और उसको धीमे धीमे आप लोगों को लेकर चलना पड़ेगा, तभी चीजें जो है यहां पर नॉर्मलाइज होती हुई नजर आएंगी। यानी कि आप लोगों को भी समझना पड़ेगा कि प्रॉपर प्लान कैसे करना है, तब तक चीजों को आप लोगों को लेकर चलना पड़ेगा। वरना अगर आप लोग सोच रहे हैं कि वैसी अफरा तफरी में यहां से निकल जाएंगे तो ये निकलना किसी भी तरीके से यहां से पॉसिबल नहीं हो पाएगा। क्योंकि आज की डेट में अगर हम लोग मार्केट को ओपन करते हैं तो आप लोगों को पता है फ्लाइट स्टार्ट की जा रही है कि यहाँ बाहर की कंट्री से लोगों को लाया जाएगा। आगे चलकर अगर ये चीजें और ज्यादा ओपन होती हैं तो जिस कंट्री में बहुत ज्यादा केस हैं उस कंट्री से हमारी कंट्री में लोग आते हुए नजर आएंगे, और हमारी कंट्री में जहां पर जिन लोगों को ये केस ऑलरेडी हो चुके हैं उन लोगों से लोगों में फैलते हुए नजर आएंगे, तो ये महामारी और ज्यादा विकराल रूप यहां पर ले सकती है। तो जैसा मैंने आप लोगों को बताया था कि मान लीजिए यहां से पानी इस साइड में बह रहा है, ठीक है, और यहां पर ये पूरा कोई एक पर्टिकुलर एरिया है, मान लीजिए रूम है और इस रूम में पाइप से पानी आ रहा है, तो आप लोगों को ये पानी तो बाहर निकालना ही निकालना पड़ेगा, पर लेकिन उससे पहले आप लोगों को सप्लाई कट करनी पड़ेगी। बिल्कुल ऐसे ही है जैसे आप लोग घर में पानी भरते हैं अपनी टंकी में, तो आप लोगों को सबसे पहले आप लोग क्या करना होता है, सबसे पहले जहां से सप्लाई आ रही है उसको बंद कीजिए। फिर अगर पानी कोई टपक रहा है यहां से, यानी कि पानी निकल रहे हैं, उसके सामने अगर कोई पाइप है तो आप लोग बाल्टी वगैरह रख सकते हैं, बकेट वगैरह, कि उसमें पानी भर जाए। पर लेकिन अगर आप लोग यहां पर बकेट रखते रहेंगे, कितने भी बकेट रखो वो भरती जाएंगी, क्योंकि पीछे से आप लोग सप्लाई बंद नहीं कर रहे हैं। तो सप्लाई बंद करनी पड़ेगी आप लोगों को जो कोविड नाइन्टीन के नए केस आ रहे हैं उनकी, ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग जो है ऑलरेडी जो, जो यहां पर और इन्फेक्टेड हो रहे हैं उनको रोका जा सके और जो ऑलरेडी हो चुके हैं उनका इलाज किया जा सके। तो वो आप लोगों को समझना पड़ेगा और उसके लिए आप लोगों को हेल्थ के ऊपर इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा, अच्छी इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करनी पड़ेगी जो कि ढंग से यूटिलाइज नहीं किया जा रहा है, उस पर्टिकुलर एरिया को भी ढंग से यूटिलाइज आप लोगों को करना पड़ेगा। हमारी कंट्री में सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो है जो आप लोगों को देखने को मिलती है, ह्यूमन कैपिटल जो जिसको बोलते हैं, जिसको अच्छी एजुकेशन और अच्छी हेल्थ मिलती है, उसके ऊपर ज्यादा खर्चा आज तक नहीं किया गया है। अगर हेल्थ के ऊपर खर्चा किया जाता है तो हमारी कंट्री की जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो एक अच्छे लेवल की होती है, जो कि आज के डेट में भी आप लोगों को देखने को नहीं मिलती है। तो ये कई सारी छोटी छोटी प्रॉब्लम आप लोग बोल सकते हैं जिनके ऊपर बड़ा बड़ा काम करना पड़ेगा और तभी जाकर सिचुएशन जो है वो नॉर्मलाइज होगी, क्योंकि जिस तरीके से हर एक एरिया इसकी चपेट में आ चुका है तो सभी सोल्यूशन निकलेगा जब आप लोग इनके ऊपर अच्छे से काम करना स्टार्ट करोगे। तो नेक्स्ट जो है आप लोगों से यहाँ पर ये क्वेश्चन है जिसका आंसर आप लोगों को देना है। और हाँ, जो आंसर राइटिंग वाला क्वेश्चन है वो आप लोग ग्रुप में आंसर राइटिंग कर सकते हैं, उसका लिंक वीडियो के नीचे आप लोगों को मिल जाता है। बहुत सारे लोगों को वहां से बैन किया जाता है, बहुत सारे लोगों को ब्लॉक किया जाता है, तो उसको मैं किसी को ब्लॉक खुद से नहीं करता हूं। देखिए वहां पर जिसको पांच, जिसको दस से ज्यादा लोग जो हैं उसको रिपोर्ट कर देते हैं किसी पर्टिकुलर पोस्ट को, उसको मैं रिमूव करता हूं। दस से ज्यादा लोग अगर किसी पर्टिकुलर पर्सन को रिपोर्ट कर देते हैं तो उसको मैं वहां पर ब्लॉक करता हूं। तो अगर कोई ब्लॉक हो रहा है, अगर कोई वहां से रिमूव किया जा रहा है, तो इसका मतलब यह कि ग्रुप में आप लोगों ने कोई उल्टी सीधी हरकतें की है और आप लोगों को किसी के द्वारा रिपोर्ट किया गया है, तो ये चीजें आप लोगों को देखने को मिलेगी। पर यहां पर ऐसा भी नहीं है कि कानून अंधा है, यानी कि मैं अंधा बैठा हूं, मैं भी पर्टिकुलर देखता हूं कि हाँ ब्लॉक करने लायक हरकत की है या फिर नहीं की है। अगर मैं भी सेटिस्फाई हो जाता हूं तो फिर उसको ब्लॉक करता हूं, ठीक है। यानी कि दस लोग मिनिमम वहां पर बोले और मैं उसको देखूं पोस्ट को, अगर तब लगता है तो तब वहां पर पर्सन को ब्लॉक किया जाता है। तो उल्टी सीधी हरकतें नहीं करें, आंसर राइटिंग कीजिए, एक अच्छा माहौल बना हुआ है तो उसका फायदा उठाने की कोशिश आप लोग कीजिए, ठीक है। तो यहां पर बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन पोस्ट किए जाते हैं, उनका भी आंसर आप लोग दिया कीजिए, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन। सबसे पहले बात की जा रही है लेक उर्मिया के बारे में। बोला जा रहा है लेक उर्मिया जो है वो ईरान के अंदर लेक है, एक सोल्ट लेक है यहां पर, यानी कि नमकीन की लेक, नमक लेक है यहां पर। इसी के साथ में बात की जा रही है ये जो लेक है यहां पर ये सदर्न पोर्शन में देखने को मिलेगी कैस्पियन सी के, यानी कि कैस्पियन सॉरी कैस्पियन सी के ईस्टर्न ऑफ सदर्न पोर्शन में देखने को मिलेगी। यानी कि यहां पर कैस्पियन सी जो है अभी आप लोगों को मैप में दिखाऊंगा, तो ये बोला जा रहा है यहां पर एक तरीके से दूसरी यहां पर डायरेक्शन बोली जा रही है जहां पर देखने को मिलेगी। कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है, वन टू बोथ या फिर नाइदर वन नो टू। तो आंसर आइए देख लेते हैं। आंसर जो सही है यहां पर वो इसका ए सही है, ठीक है। तो यहां पर आप लोग देखिएगा जो लेक उर्मिया है वो ईरान के अंदर है, बिल्कुल सही है। ये 6001 स्क्वायर किलोमीटर के अंदर में फैली हुई है। लेंथ जो है वो 130 किलोमीटर है और इसी की मैक्सिमम जो डेप्थ है वो 15 मीटर के करीब आप लोगों को देखने को मिलेगी। सोल्ट लेक है पर लेकिन जो ईस्ट बोला गया वो ईस्ट नहीं है, वेस्ट में आप लोगों को देखने को मिलेगी। ये हो गया यहाँ पर कैस्पियन सी, कैस्पियन सी के वेस्ट में आप लोगों को यहाँ पर नजर आएगी लेक उर्मिया। अपनी कंट्री कंपेयर में अगर आप लोग इसको देखना चाहते हैं तो ये हो गई अपनी प्यारी कंट्री, यहां पर हो गया ईरान, तो ये हो गया कैस्पियन सी और यहां पर आप लोगों को लेक उर्मिया कहीं देखने को मिलेगी। तो इसके साथ में आप लोग जरूर कंपेयर किया कीजिए। ये एग्जैक्ट लोकेशन आप लोग देख सामने है कैस्पियन सी का। एक बार क्वेश्चन ये भी पूछा जा चुका है कि ईरान, जैसे यहां पर बोल दिया कि कैस्पियन सी और पर्शियन गल्फ के बीच में कौन सी कंट्री है, तो ये है ईरान, कैपिटल है तेहरान, नाम याद रखिएगा। लेक उर्मिया यहां पर आप लोगों को देखने को मिल रही है। तो ये ऐसे क्वेश्चन कई बार आप लोगों से एग्जाम में पूछे जाते हैं और खासकर ईरान अभी रिसेंटली काफी ज्यादा news में रहा है USA के चलते, तो आप लोगों से वैसे भी क्वेश्चन बन सकता है। तो इसके बारे में कोई भी कंफ्यूजन आप लोगों के माइंड में नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो ये है इसके बारे में इंफॉर्मेशन। दो दिन से आप लोगों की पीडीएफ प्रोवाइड नहीं कराई गई थी तो टेलीग्राम पर प्रोवाइड करा दी गई है। पीडीएफ आप लोगों को यहाँ पर टेलीग्राम पर सारी एक जगह इकट्ठे मिल जाती है। अगर आप लोगों को यहाँ पर लेक्चर का नोटिफिकेशन भी नहीं मिलता है तो भी आप लोग टेलीग्राम पर तुरंत आप लोगों को सारी वीडियो के लिंक यहाँ पर पोस्ट किए जाते हैं, तो वो भी आप लोग जरूर कीजिए। यानी कि टेलीग्राम तो आप लोग ज्वाइन कर ही लीजिए, क्योंकि यहाँ पर और भी जो भी मुझे इंपॉर्टेंट चीजें लगती हैं वो सारी चीजें यहाँ पर शेयर की जाती हैं ताकि आप लोगों तक डायरेक्ट चीजें पहुंच जाए। मेरे साथ में आप लोग यहाँ पर भी कनेक्ट रह सकते हैं, फेसबुक हो गया, इंस्टाग्राम हो गया, ये भी सारे सोशल मीडिया हैंडल है, कुछ ना कुछ हर जगह शेयर किया जाता है। पर लेकिन अगर आप लोग यहाँ पर हो तो ही आप लोग कनेक्ट होइए, ऐसा नहीं है कि आप लोग इसके लिए अलग से आप लोगों को अकाउंट बनाना है, ठीक है। तो ये इसलिए क्योंकि इन्फॉर्मेशन कई सारी चीजें यहाँ पर जल्दी जल्दी अपडेट हो जाती हैं। बाकी आप लोग अगर टाइम मिले किसी को जरूर पढ़ाइए, क्योंकि एजुकेशन एक ऐसी चीज है जो बांटने से हमेशा बढ़ती है, कभी घटती नहीं है। और इसी के साथ में इंजॉय करते रहिए लाइफ को, और जब भी किसी की एक तरीके से हेल्प करने का आप लोगों को कोई भी अवसर मिले तो उसकी हेल्प जरूर कीजिए आप लोग अपने लेवल पर आकर, ये नहीं है कि अपने लेवल से बाहर जाकर हेल्प करनी है, ठीक है। तो मिलता हूं नेक्स्ट लेक्चर में। बड़ों को नमस्ते, छोटों को प्यार, छोटी सी लाइफ एंजॉय करा, तब तक के लिए जय हिंद।